जोहार जारखंड जै जारखंड आशा करते हैं उमीद करते हैं आप ठीक होंगे आज का लाइब वहीं से जहां जब भी कोई ऐसी मनो इस्तिती सामने आती है जब खुद को दुविदा में थोड़ा सा हतोथ साहित इस्तिती में पाते हैं तो एक ही जगा को चैन करने का अफसर मिलता है समसान पुना वीडियो के माद्यम से विकास का है और यह वगल में यह प्रकास का कब रही दोनों के कबर के बीच से जहां उनेखनाया गया है वही से आज संदेश क्युक्य मेरा आदत रहार है और जा जाहिर सी बात है लोग सवाल करते हैं कि कहीं तुम भी लोगों की तरह बदल तू नहीं जाओगे तूने एकी संदिश देना चाहेंगे जो संदिश समसान से दिया करते हैं वे बदलाव की गुंजाइस उनसे ये मत तो पिक्षा रखेगा कि वे बदल जाएंगे परिस्तितियार बदलेंगी चेहरे का रंग ढंग बदलेगा लेकिन वीन भीचारधारा वही रहेगा सिध्धान वही रहेगा क्योंकि समसान में जो बैट कर संदिश देते हैं और विसेस कोई व्यक्तिगत इच्छा नहीं होती है शक्तियोंगा करते हैं। समसान से संदेश और जाहिर सी बात है मनोवल बिचले थोना भी स्वभावी के क्योंकि कल जो कदम महाधिवेशन के माध्यम से हम लोग बढ़ाने जा रहे हैं कहीं ना कहीं एक चैलेंजिंग होगा इसी राइज में अब तक रहा है राजा का बेटा राजा बनेगा या तो कुल कतई आसान नहीं है और कल सुब चिंतकों के साथ साथ बिरोधियों की भी निगाहे हैं होना भी चाहिए हम बिरोधियों का संबान करते हैं क्योंकि हमारी लड़ाई उनसे बेचारिक है सरीर से नहीं है लेकिन जाहिर से बात है बेचारिक लड़ाई में भी कहीं ना कही जब आपकी आयू की अपिक्षा में उमीदे ज़्यादा होती हैं, आपकी आयू की अपिक्षा में बिरोधियों और पक्षयों की फोच ज़्यादा खड़ी होने लगती है, तो स्वभावी की बात है थोड़ा सा बिचलित होना पड़ता है, और जब जब बिचलित होते हैं, तो मुझे एक ही जगा याद आती है समसान और फिलाल अपने जीवन के दो ऐसे सक्स जिनको खोने के बाद काफी व्यथित रहे हैं और जाहर से बात हम वहां तभी इंट्रीम आते हैं जब जीवन में कोई ऐसी परिश्टिती मेरे सामने आती है जो मुझे लगता है कि कठे नाईया है और कठे नाईयों से सामना यहीं से होता है कि यहीं सच्चा ही है तो फिलाल सबसे पहले तमाम राज्यवासियों को मैं निहवेदन करना चाहूंगा जहिसी बात है बहुत सारे साथियों ने सभावी के प्रस्र करना भी लाजवी है कि हम लोग टेलिफॉनिक माध्यम से कॉम्निकेशन माध्यम से उनसे नहीं बात कर पाएं यानि समय सकते हैं 3000 लोग का मेसेज अनसें पड़ावाज इसको हम सिंद तक नहीं कर पाएं तो लिहाजा भली भाती आप हमारी इस्तिति और परिस्तिति को समझते हैं तो कुल मिलाकर आप सी सीक्वी गिले को भुलाकर आपका मित्र आपका भाई होने के नाते आपका साथी होने के नाते आज सोरी अब कल नहीं भले रात है लेकिन यह तो हम लोग 12 बजी से पार हो चुके नहीं आज 18 तारिक बिनो धाम बलियापूर में रहुल्दा धनिबाद जो महाधिवेशन का आयोजन रखा गया जारकंडी मासा कत्यान संगर समीति के माध्यम से उ और आप विनम्र प्राणत्रा करते हैं इस अवसर में या आप अपनी उपस्तिति देकर हमारी होसली को अवजाई करें हमारे साथियों के अफजाई करें और जो एक करवट ले जैसा कि हम लोगा फ्लैनिंग हुआ है कि एक जगह जमा होकर जिसमें टीएपी हाइश्कूल ग्राउंड जो हमारे गाउं का फुटबॉल मैदान है वहां से जमा होकर लगवग साड़े साथ पई तक हम लोगा जमा होके फिर वहीं से एक साथ बिनो धम भलियापूर के लिए धन्यबाद भूला दा तो फिलाल संदेश से ही रहेगा ज्यादा बिशेश नहीं क्योंकि रात्त्री है गौड़ा से धन्यबाद भारतिदा और ज्यादा बिशेश नहीं यही कहेंगे कल के महाधिवेशन के लिए आप साधर अमंतित हैं आपकी उपस्तिती हमारे होसले हमा लगी हैं कि जो मुद्दों पर आज हम लोग बात कर रहे हैं सो भाव इसी बात इन मुद्दों पर कभी जो हमारे राजनीतिक दल हैं वे बात करती थी वे लोग भी इसी तरह की बाते करते थें लेकिन समय के साथ हुए बदल चुके हैं तो हम लोग असपश्च कहना चाहेंग उनको भी इस परकार से ट्रेंड किया जाएगा जिससे कि वे भी जो आज जैसा हम हैं और ऐसा हुए लोग रहे हैं राना दा मलेशिया से धन्यबाद बदलाव से धानतों में ना हो इसकी पूर्ण परियास करेंगे जहां तक रेक्तिगत की बात है तो निश्या ही हम लोग पूशेस नहीं उमीद रखिए हम लोग अंतिम सांस तक लड़ाई लडएंगे जनता की हित के लिए और यह उमीदें तब दुगनी बढ़ जाती हैं जब बीदेसों से पहले लोग जब बीदेस फंडिंग का नाम सुनते थे तो उनके जहन में आता था कि कोई देश तो धी ताकते नहीं बीदेसी फंडिंग का मतलब अब वो मजदूर है जो इस देश से भाहर हैं उन्हें भी उमीद है या फिर कहें ना कहें जो नीतियां बनाई गई हैं उनसे चले गए हैं तभी तो वो बीदेस में हैं चालिस परतिसाज खणी संपदा देने वाला राज जब यहां के बेटें जब कोई कहता है कि हम 27 साल से अबुधावी में हैं अपना घर परिवार अपने रिलेशन अपने गाउं की पगडंडियां अपना पीपल का छाव नीम के पत्ते वह नहर वह किलकिलाते पेड़ों प हम लोग इस बात से आस्वस्त रखते हैं और उसी पैटर्ण के चलते जिस पैटर्ण को आज हम लोग चैलेंज करके बदलने के कगार पर खड़े हैं उसी पैटर्ण के कारण आज लोग कहीं ना कहीं हम लोग को इर्ष्या भाव से भी देखते हैं उनकी इर्ष्या को भी हम मालेशिया कुवेत शाव तफरीका लगभाग सत्रों अठारों कंट्रे से प्रेम मिला उसके लिए आभार आजीवन आपके प्रेम का जो कर्ज है वह आजीवन रहेगा इसे उतार पाना संभाव नहीं तो फिलाल साथिस जो भी सहयोग मिला उसके लिए आभार और आप चुकि है उमीद से बढ़कर है इसके लिए आपका तहदिल से आभार और साथी आज इतने भी हमारे कारीकरता साथी हैं उन्हें विशेश निवेदन और संदेश होगा कि थोड़ा सा धीराज के साथ सैयम के साथ अनुसासन के साथ मर्यादा के साथ अपना जो भूमिका है कल के बिल्कुल हमने तो कहा कि दर लगभग सत्रों अठारों कंट्री से आये हैं ट्यूनेशिया से दादा का जोहार गंश्यामदा उमीद करते हैं आपका प्रेम हमें लाख गुना होसला देने का कायरी करेगी सुनील दा मंबै से हैं जोहार कुएत से बाबुदा जोहार बहुत इसके अलावा कुछ नहीं है बिल्कुल बिवेक साधा आपने जो सब्द कहा है जाती बाद हम लोग परियास करेंगे और ऐसा नहीं है कि हम लोग और इसके लिए परियास नहीं करें सभी लोग जोडने काम है और निश्या ही आपको और भी कोई सुझाव लगे बिल्कुल और भारत और जहरखंड की राजनीती में इसे अपना कार नहीं सकते हैं तो हम लोग परियास करेंगे कि सिद्ध एक सर्म धर्म और जमात की बात हो सभी बर्गों को लेकर चले हम लोग परियास करेंगे बाकी लोगों का काम है जहर घोलना आप देख सकते हैं लगातार आज इसे मनुष्य में जितना जहर खोलता है उतना तो खेरा जहर में भी असर नहीं होता है तो इसलिए लोगों का बात को इग्नोर करते हुए आप इस बात को फोकस कर सकते हैं और कल के महा अदिवेशन में आपने जो जाती सब्द का परियुग करते हुए सवाल किया था दादा आप कल के महा अदिवेशन में आके देख सकते हैं संभाव साब सब्द में कहा जाए तो सभी बर्ग सभी जात सभी धर्मों के लोग उपस्तित रहेंगे और उपस्तित ही ने रहेंगे वे लोग अपनी राय को भी रखेंगे वे लोग अपने विचारों को भी सुझाएंग तिरुपति से जोहार मिधुनदा को, वे लोग अपने राय को सुझाएंगे कि कैसे हम लोग बहतर कर सकते हैं बाकी जाहर सी बात है, कमिया और खामिया हर एक में होती है लोगों ने नानक, बुद्ध, सुकुरात में कमिया रही है तो हम तो उनके चरनों के धूल के बराबर है हम लोगों ने कभी एटिटीट नहीं किया है कि हम है तो हम ही हम है हमें भी कमिया है, हमें भी खामिया है लेकिन समय के साथ और आपके सवालों के साथ उसे हम लोग बहतर करने का प्रियास करेंगे, हम लोग कोशिस करेंगे कि बहतर हो, ओमान से मुनिदा जोहार अपको, तो फिलाल कल के लिए संदेश यह होगा, कल के महा अधिवेशन के लिए बलियापुर बिनोद बाबु की विचारधारा, जहां रग-रग में कंकन में, कॉम अधार करास्ट बाद देने का कस्ट करेंगे, नंद किसोर दा सौधी यरब से जोहार दा लगभग लगभग, सत्रों से अठारों कंट्रियों से प्रेम आया है, समर्थन आया है, सही हो गया है, उसके लिए धन्यबाद प्रेम को वार्मिश्रा दा जोहार, सागी रनसारी द जोहार, दिल्ली से बिजय रजगता जोहार, जितु महतोदा बिल्कुल दादा हम लोग परियास करेंगे, सभी बर्गों को साथ मिले जाए या जाए, और उसके लिए हम लोग जैसे ही महादी विश्रान समाप तक उसके बाद चर्चाएं करेंगे, बाकि आपके सवालों के इसलिए थ्वासा सोने के लिए हम लोग चेश्टा करेंगे, मुंबई से हिरादा, जोहार, खुर्षिद इमामदा, बैंगलोर से जोहार दादा, जै जारकंड, जोहार जारकंड, आज का संदेश समसान गाट से, समसान का हर्थ जहां सच्चाई, जहां मोह माया से थोड़ा दूर, इसलिए जो लोग सवाल करते हैं, उन्हें बस यहीं बैट कर यहीं उत्तर देंगे, विश्वास रखे, लोग बदलेंगे, मौसम बदलेंगे, लेकिन हम लोग उपनी विचार धारा से धानत के साथ अडीग रहेंगे, जोहार जारकंड, जै जारकंड, कॉलकता से अ आप सबों के बीच, और संदेश इसलिए, क्योंकि जब जब बिचलित होते हैं, तो असपस्ट हम यहीं से अपना संदेश देने कारी करते हैं, लोग क्या सोचे, फर्क नहीं पड़ता है, क्यों कहा गया है, पीट पीछे उनकी ही बात होती है, जिन में कुछ बात हो, जब तक जिन्दा हो, तब तक निन्दा हो, इसलिए निन्दा से घवराने क्या बशक्ता नहीं, शंतोस दम बंबई से जोहर, इसलिए यदिया निन्दा से घवराने क्या बशक्ता नहीं है, जिन्दा है, तब तक निन्दाओं का सामना करना पड़ाएगा, फिलाल कल के अधिव के लिए आप साधर रामनतित हैं आपकी उपस्तिती हमें गौरबान तीत करने कारी करेगी हमें होसला देने कारी करेगी जोहर